रुकरते हैं परदेश के और गोबिन सागर जील में मचली पकड़ने को लेकर ठेका परनाली को इटेंडरिंग के अधिन करने के परदेश सरकार के नेने के खिलाफ अब फिश कॉंट्रेक्टर बब मच्छवारे लामबत हो गए हैं मीडिया से बातचीत में जहां फिश कॉंट्रेक्टर ने जहां परदेश सरकार द्वारा इस नेने को पापिस लेने की नसीहती बहीं इस पेपार से जुड़े लोगों के हितों की रक्षा करने के लिए हाई कोट का दरवाजा खटकटाने का भी दाबा किया है बाकड़ा बिस्तापन के बाद जहां गोविन सागर जील में मचली पकड़ने का कारे सहकारे सलवाओं के मादें से बिस्तापित परिवारों को सौपा गया था तो बहीं लंबे अर्थे से फिश कॉंट्रेक्टर इमानदारी के साथ कारे कर मच्वारों की आम दनी का भी सहा बने हुए हैं बहीं अब मचली पकड़ने को लेकर ठेका परनाली को एटाजिन के तहत करने के परदेश सरकार के आदेश के बाद फिश कॉंट्रेक्टरों सहित मच्वारों में रोश देखने को मिला है बहीं बिलास्पुर में आयोजित एक प्रसवारता के दौरान फिश क कॉंट्रेक्टरों का कहना है कि आने वाले समी में परदेश सरकार पूरों में कर्यायक कर रहे फिश कॉंट्रेक्टरों के खिलाब कदम उठाते हुए इटडरिन को तबज्जो देती है तो सबी। ट्रेक्टर मिलतर हाई कोड का दरवाजा खट कटाने को मजबूर होंगे। ट्रेक्टर मिलतर होंगे। ट्रेक्टर मिलतर होंगे। ट्रेक्टर मिलतर होंगे। मजबूर का काम अपने रॉयल्टी लेना है और इस जील की देख लेक करने का है। अगर भिवाग ने पुरानी प्रिक्टिया के तहत इस जील के ठेके नहीं करवाए। तो हम जो है इस बात को आगे लेके जाएंगे। अगर हो सका तो हम हाई कोट तक इस चीज को लेकर के जाएंगे। एक कारोबार मचली का सुरू किया और उसको 50 सा बरस होगे उस काम को करते हुए। आज तक हम काम कर रहे हैं इमानदारी से कर रहे हैं और अश्टि लोग थे हमारे जो मचहरें वर गए वो गरीम तबका है वो भी बचारा 50 साल से मचहरें का काम कर रहा है। आज सरकार ने उन मचहरों को इस पजिसन में डाल दिया है और अश्टि ठेकेदारों को जो पचाल साल से गोविन साल से जुड़े हुए हैं उनको मुस्कला डाल दिया है। कि आज के टैम में इस पजिसन में हम ठेकदार और जो बूड़े हुए मचियारे जिनकी उमर साट साल होगी है, सातर साल के लगबग होगी है, वो कहां जाएंगे। सरकार चाहरी है कि हम इट एंडर को राएं, अपना कोई मूर लगा हुआ आदमी, ये कोई ठेके दार जिसको फ्याता देने चाहरे हैं, उसको लाने चाहरे हैं जब पचास साल मेंने हुआ। पहले भी सरकार ने तीन सवाएं कलकता से लाई थी, एक CFC, एक AFC, एक FIS FED बनाई थी, जिनोंने लाखों रुपै सकारियों का मारा है, और आज तक एक पाई नी दी है, ना सरकारों ने, कोई भी सरकार थी, ना उनका पैसा दिलवाने की कोशिस की है।